इस क्वेश्चन में हमें एक लाइन सेगमेंट ए बी गिवन है, तो ये हो गया लाइन सेगमेंट ए बी, और लिखा है कि line segment A B is divided by the x axis. तो इस पॉइंट ऑफ डिवीजन को हम ले लेते हैं P। अब हमें फाइंड करना है रेशियो जिसमें पॉइंट P डिवाइड करता है लाइन सेगमेंट ए बी को। तो जब हमें रेशियो फाइंड करना होता है तो हम रेशियो को ले लेते हैं k is to one. अब यहाँ एक और चीज गिवन है कि ये पॉइंट एक्स एक्सिस पे है, तो अगर कोई भी पॉइंट एक्स एक्सिस पे होता है तो उसको हम लिखते हैं, सपोज ये है वन कॉमा ज़ीरो, ये हो गया फाइव कॉमा ज़ीरो। तो अगर कोई भी पॉइंट एक्स एक्सिस पे है तो उसका वाई कोऑर्डिनेट ज़ीरो होता है। अब पॉइंट पी एक्स एक्सिस पे है तो हम इसको ले लेते हैं x comma zero, Y coordinate zero होगा और एक्स कोऑर्डिनेट हमें फाइंड करना है तो इसको एक्स ले लेते हैं। तो पी के कोऑर्डिनेट आ गए एक्स कॉमा ज़ीरो, रेशियो हमने के इज टू वन ले लिया। अब अगर हम सेक्शन फॉर्मूला से एक्स या वाई कोई भी एक फाइंड करें तो हमें के मिल जाएगा, पर यहाँ हमें एक्स की वैल्यू नहीं पता है तो हम एक्स कोऑर्डिनेट से के नहीं फाइंड कर सकते हैं। देयरफॉर हम वाई कोऑर्डिनेट यूज करके के फाइंड करेंगे। तो सेक्शन फॉर्मूला से वाई कोऑर्डिनेट होता है k into Y two which is five plus one into Y one which is minus five by sum of ratio k plus one. अब y हमें पता है ज़ीरो है तो ये होगा zero is equal to k into five plus one into minus five by k plus one. अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमें k मिल जाएगा। पहले इतना लिख लेते हैं। अब y के लिए सेक्शन फॉर्मूला होता है ये, इसमें वैल्यू पुट करके सॉल्व करेंगे तो हमें k मिल गया वन। अब k वन है तो ये रेशियो हो जाएगा वन इज टू वन। अब हमें पॉइंट P भी फाइंड करना था, तो यहाँ y तो ज़ीरो है तो हमें x फाइंड करना है। अब रेशियो पता है तो हम सेक्शन फॉर्मूला से x फाइंड कर सकते हैं। X हो जाएगा one into x two which is minus four plus one into x one which is one by sum of ratio one plus one. अब इसको सॉल्व करेंगे तो हमें x मिल जाएगा। तो इसको सॉल्व करने से हमें x मिल गया minus three by two. Point P हमने लिया था x कॉमा ज़ीरो, तो P हमारा हो गया minus three by two comma zero. तो हमें रेशियो फाइंड करना था, वो आ गया हमारा वन इज टू वन और पॉइंट P आ गया minus three by two comma zero.